स्लीप वॉकिंग के बारे में नीद में चलना इसके बारे में आप से आज बात करने वाला हूं मेरा नाम में डॉक्टर दीपर केड़कर में मनोविकार सेख्ष्रोग सम्मोहन तथा विसनमुक्जी तग्यों महाराष्ट में अकुला में प्रैक्टिस करता हूं विशेवता बच्चों को बच्चे हमारे पास में लेके आते पेरेंट्स लोग और उनको प्राब्लम रहता है कि नीन में चलना यूजिली वो नीन लगने के बाद 15 मिनिट से लेके 120 मिनिट मलत दो घंटे के अंदर अंदर वो उठ जाते और उठने के बाद में कुछ अलग-अलग हरकते वो करेंगे बच्चे नीन में चलना उसकी स्कूल की बैग उठाना उसमें से किताबे निकालना जैसा पढ़ने के लिए तैयरी कर रहा है या स्कूल जाने के तैयरी कर रहा है या फिर कुछ तभी धूनना घर में कोई चीजे धूनना खुद के कपड़े या प uniqu compr द्रान जाना कुंछ K में तैयरी की कुछ लहा होता है कुछ लोग भेएकल लेक् law लेके निकल यतले बाहर जाते बाहर है यह वस्ता में उसको उठाने के कोशिज किया है तो उठाने जागृत आहा नहीं समौज़ों पूरा उठा लिया तो वो confused behavior उसका रहेगा, जब वो उसके साथ में वो वेक्ति के साथ में बातचीत करने के अपने कोशिश किया, तो वो क्या बोलता है अपने को समझ में आता नहीं, ऐसे कुछ तभी पुट-पुट करते रहता है वो, उसकी भाष्या अपने को समझती नहीं है, clear बातचीत नहीं करता और इसको बोल दिया जो जाओ एसा जो जाओ उठने का नहीं है कुछ राएंग कोश्या इसको क्या है, तो वी आते रहता है अब ऐसे वेक्ति का करना ही पास, बच्य लेक्टे लेक्या आते ऑपालक वरग तो एक तो ग है कि उनको, एक तो एक तो, जो म जो है अच्छी नीन की वह 12 टिप्स का पालवन होने करना ची नंबर एक नंबर दो उनको सेव जगा पे सुलाने का है कुछ दिन तक कि जहां से वह उठके जल्दी से जल्दी उतर के बाहर नहीं जा सके फिर घर से घर में अंदर से लॉक करना वह भी कर सकते कि वह बाहर निकल जाएंगा तो प्राब्लेम आएंगा लॉक करना या कोई आसपास में ऐसे कोई तिक्ष्न हत्यार या कोई अब्जेक्स नहीं रखने का है कि बहुत ही ज्यादा है तो कम मात्रा में कोई दवाई या बेंजोडाइब इस जो आती हो हम दे सकते हैं जिससे कि वह अच्छे उस मुक्तत हो जाएंगा तो यह उसका पालनगर एंगा तो यह जो प्रॉब्लेम है सलिप वौकिंग का शीप वॉक क्वोग धिकश्क ओसकता है प्रॉब्लेम इसमा कि कि वह कि सब्सक्राइब डो कि आदे ऑघिक्र होते थे आजिक्आ होती तो नहीं मगर बोल सकते लिए इस स्लीपी स्लीपी लगता है फिर बच्चा निन में उसको अटेंशन कॉंसेंडेशन पढ़ाय में होता नहीं दिन में नहीं आती है तो पढ़ाय में वह इच्छ हो जाता है तो ऐसे प्रॉब्लेम से इसलिए जो स्लीप वॉकिंग इसका इलाज करना ज़रूरी है यूजिली अगर उसका इलाज दी किया तो जो प्रॉब्लेम से स्लीप वॉकिंग से वह प्रॉब्लेम से ठीक हो सकता है पढ़ाय में अच्छा आगे बढ़ सकता है और अच्छी तरक्की कर सकता है यह वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धेनेवाद वीडियो आपको अच्छा अच्छा लागा तो यू शेर करो सब्सक्राइब करो लाइक करो थैंक्स फर वाचिंग करो